aapko kya preshani hai को इंग्लिश में क्या कहते हैं और ऐसे ही कुछ और सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। आपको क्या परेशानी है को इंग्लिश में आप कह सकते हैं what's wrong with you, what's wrong with you. या फिर आप कह सकते हैं is everything all right, यानी कि क्या सब कुछ ठीक ठाक है। Are you feeling okay, यानी कि क्या आप ठीक महसूस कर रही हैं। You don't seem like yourself, what's the matter, यानी कि आप हर रोज़ के जैसे नहीं दिख रहे हैं या आप कुछ बदले बदले नज़र आ रहे हैं, क्या मामला है, क्या दिक्कत है, क्या बात है। या फिर आप कह सकते हैं is there something bothering you, यानी कि क्या कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है। या फिर आप कह सकते हैं I sense that something is not right, care to share, यानी कि मुझे लग रहा है या मुझे महसूस हो रहा है कि कुछ सही नहीं है, कोई दिक्कत है तो मुझसे आप शेयर करें या मुझे बताएं। या फिर आप कह सकते हैं you seem upset, what's troubling you, यानी कि आप थोड़े अपसेट लग रहे हैं, क्या चीज़ है जो आपको परेशान कर रही है। या फिर आप कह सकते हैं did something happen, you seem upset, यानी कि क्या कुछ हुआ है, आप थोड़े अपसेट लग रहे हैं, परेशान लग रहे हैं। या फिर आप कह सकते हैं you seem upset, want to talk things out, यानी कि आप थोड़े अपसेट लग रहे हैं, क्या आप कुछ बात करना चाहते हैं या कोई चीज़ है जो आपको परेशान कर रही है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।